तो हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में अपन IUPAC and common name complete कर लिया था हेलो अल्केन्स का, ठीक है। अभी अपन नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसका हेडिंग है preparation of alkyl halide. Preparation of alkyl halide. अब ध्यान से सुनना मेरी बात। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या होता है तुम लोग को ऑर्गेनिक पार्ट में कि बहुत सारे रिएक्शंस तुमको दिए हैं और तुमको यही पता नहीं होता कि कितने रिएक्शन है और तुमको कितने रिएक्शन पढ़ने हैं, और तुम लोग को जो सिंपल लगता है वो तुम लोग पढ़ना स्टार्ट कर देते हो। एंड फिर उससे प्रॉब्लम क्या रह होता है, एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आता है उसको तुम लोग सॉल्व नहीं कर पाते क्योंकि तुमको पता ही नहीं होता कि उसको सॉल्व करना कैसे, उसका मेथड क्या है, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनना मैं तुमको क्या बता रहा हूँ, ठीक है। चलो सबसे पहले तो मैं जो तुमको लिखा के दे रहा हूँ वो एक एक करके लिख लो, ठीक है। कि तुमको पहले ये पता होना चाहिए कि तुम्हारे पास कितने मेथड्स अवेलेबल है Preparation of Alkyl Halide के। जो सबसे पहला मेथड है, जो सबसे पहला मेथड है वो है फ्रॉम अल्कोहल्स, वो है फ्रॉम अल्कोहल्स। तुमको रात, तुमको अगर नींद में से भी कोई उठा के पूछे रात में कि भाई कितने मेथड ऑफ प्रिपरेशन है अल्काइल हैलाइड के, तो तुम्हारे माइंड में, तुम्हारे जुबान पे होना चाहिए कि भाई मेरे पास तीन मेथड अवेलेबल है जो मैंने टेक्स्ट बुक में दी है। सबसे पहला है फ्रॉम अल्कोहल्स। अल्कोहल्स के अंदर भी कितने हैं, अल्कोहल्स के अंदर जो सबसे पहला वाला है, जो सबसे पहला वाला है वो है by action of H X, by action of H X, ये है पहला मेथड। उसके बाद में जो बी है, अब एक्शन ऑफ एच एक्स के अंदर भी एक्चुअली तीन है। जो सबसे पहला वाला है वो है एच सी एल के साथ, जो दूसरा वाला है वो है एच बी आर के साथ, और जो तीसरा वाला है वो है एच आई के साथ, ठीक है। उसके बाद में जो बी है वो है by action of phosphorus halide, by action of phosphorus, phosphorus, phosphorus halides, by action of phosphorus halides, ये है दूसरा मेथड। इसके अंदर टोटल कितने, जैसे एक्शन ऑफ एच एक्स के अंदर तीन थे, एक्शन ऑफ फॉस्फोरस हैलाइड्स के अंदर है तुम्हारे पास टोटल चार। सबसे पहला वाला है पी सी एल थ्री के साथ, दूसरा वाला है पी बी आर थ्री के साथ, ओके, तीसरा वाला है पी आई थ्री के साथ, एंड चौथा वाला है पी सी एल फाइव के साथ, P C L five, okay. P C L three and P C L five ये एकदम स्टेबल है, and P B R three and P I three थोड़े से लेस स्टेबल है, ठीक है। तो ये था एक्शन ऑफ फॉस्फोरस हैलाइड में इनके साथ एक्शन, इनके साथ रिएक्शन करवाना है किसका, अल्कोहल का। तो प्रोडक्ट में क्या मिलेगा तुमको, अल्काइल हैलाइड मिलेगा, ठीक है। ये था तुम्हारा दूसरा। इसी के अंदर तीसरा भी है by action of thionyl chloride. किसका एक्शन करवाना है, by action, by action of, by action of thionyl chloride, thionyl chloride, thionyl chloride, या इसको ही S O C L two भी बोलते हैं, इसी को S O C L two भी बोलते हैं, S O C L two, action of thionyl chloride.
इसी का फॉर्मूला होता है SOCl2। तो ये तीन हो गए फ्रॉम अल्कोहल्स के। तो क्या करो, सबसे पहले डेली डेली का रूटीन बता रहा हूँ मैं, डेली का जब भी तुम लोग केमिस्ट्री पढ़ने बैठो, जब भी डेली का केमिस्ट्री पढ़ने बैठो तो स्टार्टिंग के टेन मिनट्स, स्टार्टिंग के मिनिमम फाइव टू टेन मिनट्स क्या करने का, सिर्फ हेडिंग याद रखने का। क्या करने का, हेडिंग याद रखने का कि प्रिपरेशन ऑफ अल्काइल में कितना है। सबसे पहला है फ्रॉम अल्कोहल, अल्कोहल के अंदर भी तीन है। सबसे पहला है by action of H X, इसके अंदर भी तीन है, H C L, H B R, H I. उसके बाद सेकंड है by action of phosphorus halide, उसके अंदर चार है, P C L three, P B R three, P I three and P C L five. उसके बाद तीसरा कौन सा है, by action of thionyl chloride, जिसका फॉर्मूला है SOCl2। तो ऐसे तुम लोग जब हेडिंग रोज याद रखोगे ना तो ऑटोमेटिकली मैं बोल रहा हूँ, अगर तुम लोग पाँच दिन भी किए ना, फाइव डेज, अगर पाँच दिन भी तुम लोग ये चीज़ फॉलो किए ना तो छठे दिन सिक्स्थ डे पे तुम लोग को ये चीज़ याद हो जाएगा कि कितने मेथड्स अवेलेबल है। एक बार ये याद हो गया तो फिर रिएक्शन वाले क्वेश्चन सॉल्व करना बड़ा ईजी बन जाता है, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ एक बार ट्राई करो, डेफिनेटली वर्क करता है, ठीक है। तो ये था पहला वाला फ्रॉम अल्कोहल्स, इतना लिख के हो गया। इसके बाद आता है सेकंड। तो सबसे पहले मैं तुमको सिर्फ हेडिंग लिखा के दे रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही रिएक्शन को पढ़ा जाता है, ऐसे नहीं कि कोई भी रिएक्शन उठाया पढ़ना स्टार्ट कर दिया, नहीं ऐसे नहीं होता है, ठीक है। तो सबसे पहला वाला हुआ फ्रॉम अल्कोहल्स। उसके बाद जो सेकंड वाला है, जो सेकंड वाला है वो है फ्रॉम हाइड्रोकार्बन्स, वो है फ्रॉम हाइड्रोकार्बन्स। और हाइड्रोकार्बन्स में, हाइड्रोकार्बन्स में अल्केन भी आता है, अल्किन भी आता है, अल्काइन भी आता है, एरोमेटिक भी आता है, ठीक है। तो हाइड्रोकार्बन्स में जो तुम्हारे टेक्स्ट बुक में दिया है वो एक ही दिया है, फ्रॉम अल्किन्स, फ्रॉम अल्किन्स किसके साथ करना है, फ्रॉम अल्किन्स। और अल्किन्स के ऊपर किसका एक्शन करोगे, यहाँ पे चीजों ब्रैकेट में लिख लो, फ्रॉम अल्किन्स एक्शन ऑफ, किसका एक्शन करना है, action of H X, action of H X. अब इसके अंदर भी एक्चुअली दो आता है, एक आता है सिमेट्रिकल अल्किन, एक आता है अनसिमेट्रिकल अल्किन, ठीक है। तो सिमेट्रिकल अल्किन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो अनसिमेट्रिकल अल्किन है वहाँ पे तुम लोग को मार्कोनिकॉफ रूल अप्लाई करना पड़ेगा। और वहाँ पे अगर एच बी आर आ गया और वहाँ पे परऑक्साइड भी लिखा हुआ रहेगा तो तुमको एंटी मार्कोनिकॉफ रूल अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके अंदर भी दो है, जो सबसे पहला वाला है वो है सिमेट्रिकल, वो है सिमेट्रिकल अल्किन, सिमेट्रिकल अल्किन के साथ करना है। और जो दूसरा वाला है वो है अनसिमेट्रिकल अल्किन, वो है अनसिमेट्रिकल अल्किन के साथ करना है तुम लोग को, ठीक है। एक है सिमेट्रिकल, दूसरा है अनसिमेट्रिकल, ये था बी वाला, ठीक है। तो जो अनसिमेट्रिकल है उसके अंदर मार्कोनिकॉफ रूल भी लगेगा और खराश इफेक्ट भी लगेगा, वो मैं आगे बता दूंगा, ठीक है। अब जो तीसरा वाला है, जो लास्ट वाला है, उसको बोलते हैं बाय हेलोजन एक्सचेंज मेथड। इसका नाम है by halogen, by halogen exchange, by halogen exchange method, इसका नाम है बाय हेलोजन एक्सचेंज मेथड। इसके अंदर भी दो आते हैं, इसके अंदर भी दो आते हैं, एक है एक है फिंकलस्टेन रिएक्शन, एक है F I N K E L Finkelstein reaction, फिंकलस्टाइन रिएक्शन, और जो दूसरा है, और जो दूसरा है वो है स्वार्ट्स रिएक्शन। जो दूसरा है वो है स्वार्ट्स रिएक्शन। एक है फिंकलस्टाइन और दूसरा है स्वार्ट्स, ठीक है। तो तुम लोग को याद होना चाहिए कि टोटल कितना है। टोटल अपने टेक्स्ट बुक में दिए हैं तीन। कितने दिए हैं? तीन। सबसे पहला है फ्रॉम अल्कोहल्स, अल्कोहल के अंदर भी तीन है। कौन से कौन से? By action of H X, by action of phosphorus and by action of thionyl chloride. उसके बाद सेकंड है फ्रॉम हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन्स में एक ही है फ्रॉम अल्कीन्स, उसके अंदर दो है सिमेट्रिकल एंड अनसिमेट्रिकल। फिर तीसरा है बाय हेलोजन एक्सचेंज मेथड, उसके अंदर भी दो है, एक है फिंकलस्टाइन और दूसरा है स्वार्ट्स। अगर इतना याद होता है तुम लोग को पाँच दिन के अंदर, तो मेरी गारंटी इसके ऊपर तुम लोग कोई भी क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो ये मैं क्यों लिखा के दे रहा हूँ, तुम लोग लिख के लो इसको, ठीक है। तुम लोग इसको लिख के लो, तुम्हारे टेक्स्ट बुक में ऐसा सेपरेटली दिया नहीं है, एक के बाद एक स्टार्ट किया, बट वैसे पढ़ाऊंगा तो कोई मतलब नहीं निकलता उसका, ठीक है। इसमें तुमको पहले सेपरेटली लिख के दिया। ओके, चलो अब करते हैं स्टार्ट। सबसे पहला है Preparation of Alkyl Halide में जो अपन ने अब भी जस्ट हेडिंग लिखा थोड़े टाइम पहले, कौन सा था? फ्रॉम अल्कोहल्स। तो वापस से हेडिंग डालो, जितनी बार हेडिंग डालोगे उतनी बार तुमको याद रहेगा कि वो क्या लेना है तुमको। तो रिएक्टेंट में क्या लेना है? अल्कोहल्स। और इसमें भी सबसे पहला वाला क्या था? By action of H X. किसका एक्शन करवाना है? Hydrogen Halide का करवाना है, एक्शन ऑफ एच एक्स। अब एच एक्स में भी सबसे पहला कौन सा था? एच सी एल। कौन सा था? एच सी एल। चलो अब मैं एक जनरल रिएक्शन तुमको बताता हूँ। रिएक्टेंट में क्या लेना है? अल्कोहल। अल्कोहल का मतलब क्या होता है? आर ओ एच। अल्कोहल का मतलब क्या होता है? आर ओ एच। अब ये आर ओ एच का रिएक्शन किसके साथ करवाना है, इसके ऊपर किसका एक्शन करवाना है? एच एक्स का। और एच एक्स में अपन सबसे पहला वाला कौन सा पढ़ रहे हैं? एच सी एल का। तो अगर आर ओ एच और एच सी एल का रिएक्शन करवाते हो तो तुम लोग पढ़ क्या रहे हो? बेसिकली प्रिपरेशन पढ़ रहे हो। किसका प्रिपरेशन पढ़ रहे हो? अल्काइल हैलाइड का प्रिपरेशन पढ़ रहे हो, ठीक है। तो प्रोडक्ट में क्या बनने वाला है वो फिक्स है। क्या बनने वाला है प्रोडक्ट में? प्रोडक्ट में बनने वाला है R four alkyl and X four halide. तो चेक कर लो तुम्हारे पास यहाँ पे क्या मिल गया। ओके, अभी यहाँ पे तुम लोग कौन से हैलाइड की बात कर रहे हो स्पेसिफिकली? यहाँ पे तुम लोग ने सी एल लिया है, तो यहाँ पे कौन सा हैलाइड बनना चाहिए? सी एल बनना चाहिए, ठीक है। तो चेक करो, ये आ गया तुम्हारा आर, ये आ गया तुम्हारा सी एल। तो क्या बचा बाय प्रोडक्ट में? क्या निकला? एच टू ओ निकला बाय प्रोडक्ट में। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा? R C L plus H two. This is the reaction, ठीक है। अभी यहाँ पे जो एच सी एल तुम लोग यूज करते हो, ये एक्चुअली, ये एक्चुअली एक डिस्टिंग्विशिंग ऑफ अल्कोहल के लिए भी काम आता है। इसको बोलते हैं डिस्टिंग्विशिंग टेस्ट ऑफ अल्कोहल। यहाँ पे एक रिएजेंट यूज किया जाता है जो मैंने लिखा नहीं अभी बता रहा हूँ। इसको मैं सिर्फ यहाँ पे एल आर लिख सकता हूँ, ठीक है। एल आर का मतलब होता है लुकास रिएजेंट। ये एक इंपॉर्टेंट रिएजेंट है, हाईलाइट कर लेना इसको, ठीक है। लुकास रिएजेंट, ये लुकास रिएजेंट होता क्या है? ये होता है अनहाइड्रस, ये होता है anhydrous Z N C L two, anhydrous Z N C L two plus concentrated H C L.
ये दोनों से मिलके बनता है Lucas reagent. Anhydrous Z N C L two मतलब anhydrous zinc chloride plus concentrated H C L से बनता है लुकास रिएजेंट। ये लुकास रिएजेंट काम क्या आता है? To distinguish alcohols, to distinguish different types of alcohols. Different type का मतलब क्या है? डिफरेंट टाइप का मतलब है primary, secondary and tertiary. Different type का यहाँ पे मतलब है प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी, ठीक है। तो अभी मैं तुमको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा के दे रहा हूँ, ये लिख लेना। सबसे पहला पॉइंट क्या है, अगर तुम लोग प्राइमरी Alcohol, मतलब मैं डायरेक्टली वन डिग्री OH लिख सकता हूँ, तो अगर primary alcohol plus Lucas reagent का तुम लोग टेस्ट करवाते हो तो प्रोडक्ट में जो प्रैक्टिकली देखा गया है वहाँ पे नो टर्बिडिटी। टर्बिडिटी तुमको पता है ना क्या होता है, टर्बिडिटी मतलब सॉल्यूशन बोलते हैं अपन, टर्बिड हो गया, ठीक है, कुछ दिखता नहीं, एकदम टर्बिडिटी हो जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे कोई टर्बिडिटी ऑब्जर्व नहीं होती प्रैक्टिकली। अगर primary alcohol plus Lucas reagent का तुम लोग रिएक्शन करवाते हो तो कोई भी टर्बिडिटी ऑब्जर्व नहीं होती। इसका मतलब क्या है, वन डिग्री Alcohol इतना ज़्यादा रिएक्टिव नहीं है। लेकिन अगर मैं टू डिग्री Alcohol का रिएक्शन करवाता हूँ लुकास रिएजेंट के साथ, तो जो टर्बिडिटी है वो मेरे को पंद्रह से बीस मिनट में दिखना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो क्या लिख सकते हो तुम लोग, इसको अच्छे से लिख सकते हो, turns into turbid, turns into turbid, turbid में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन कब, आफ्टर फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स, पंद्रह से बीस मिनट के अंदर ये सोल्यूशन कितना कन्वर्ट हो जाता है, टर्बिडिटी में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब ही रिएक्शन हो गया, रिएक्शन हो गया कि टू डिग्री Alcohol लुकास के साथ रिएक्ट कर गया, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगा। मतलब वन डिग्री Alcohol और टू डिग्री Alcohol में रिएक्टिव कौन हो गया, टू डिग्री Alcohol रिएक्टिव हो गया, इसलिए तो यहाँ पे रिएक्ट किया और टर्बिडिटी प्रोड्यूस किया। अब बात करता हूँ अगर मैं थ्री डिग्री Alcohol की, तो थ्री डिग्री Alcohol और लुकास रिएजेंट का जब तुम लोग टेस्ट रिएक्शन करवाते हो तो जो प्रोडक्ट है ये इमीडिएटली, तुरंत जैसे तुम लोग ने दोनों को मिक्स किया, तुरंत किस में कन्वर्ट हो जाता है, इमीडिएटली ये कन्वर्ट हो जाता है टर्बिड में, इमीडिएटली जो है ये कन्वर्ट हो जाता है टर्बिड सोल्यूशन में, ठीक है। इमीडिएटली तुरंत ये चीज़ किस में कन्वर्ट हो जाती है, टर्बिड में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना इंपॉर्टेंट है, to distinguishing different type of alcohol. अगर वन डिग्री Alcohol, two degree alcohol और थ्री डिग्री Alcohol में अगर तुम लोग को डिस्टिंग्विश करने बोले तो क्या करोगे तुम लोग, वन डिग्री Alcohol का अगर लुकास के साथ तुम लोग टेस्ट करवाते हो तो प्रैक्टिकली कोई भी टर्बिडिटी ऑब्जर्व नहीं होती, नो टर्बिडिटी। अगर सेकेंड डिग्री Alcohol मतलब टू डिग्री Alcohol का करवाते हो तो सॉल्यूशन टर्बिड मिलता है फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के अंदर, और थर्ड डिग्री Alcohol का करवाते हो टर्शरी का तो तुरंत तुम लोग को सॉल्यूशन कैसा मिलता है, टर्बिड मिलता है। इसका मतलब सबसे ज़्यादा रिएक्टिव हो गया थ्री डिग्री Alcohol, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव हो गया थ्री डिग्री, उसके बाद आएगा टू डिग्री, उस सबसे लास्ट में आएगा वन डिग्री Alcohol. क्लियर है? तो ये समझ में आ गया लुकास रिएजेंट का काम होता क्या है, क्लियर है? ओके, अब इसको अपन इसका रिएक्शन फॉर्म में पढ़ते हैं, इतना लिख लिया, ठीक है।
अब इसको अपन पढ़ते हैं इसके रिएक्शन के फॉर्म में। तो अब यहाँ पे ध्यान से देखना, ये तो तुम्हारा जनरल रिएक्शन यहाँ पे लिखा हुआ है, R O H plus H C L, Lucas reagent के प्रेजेंस में इसका रिएक्शन कराओगे तो क्या बनता है, R C L plus H two O बनता है। अब इसके अपन एग्जाम्पल्स देखते हैं कि ये कैसे बनता है। देखो अगर मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ सिंपल सा, सिंपल सा C H three O H, C H three O H plus H C L in presence of L R. L R का मतलब क्या है, Lucas reagent, anhydrous Z N C L two plus concentrated H C L. अब यहाँ पे बनेगा क्या, चेक करो, अल्काइल हैलाइड बनाना है तो इसमें से अल्काइल कौन है, C H three is your alkyl and halide कौन है, सी एल। तो क्या बन जाएगा प्रोडक्ट में, C H three C L plus by product में क्या निकल जाएगा, वाटर। बाय प्रोडक्ट में क्या निकल जाएगा, वाटर। और एक चीज, जब भी तुम लोग रिएक्शन लिखते हो तो हमेशा आदत रखना, रिएक्टेंट के नीचे रिएक्टेंट का नाम, प्रोडक्ट के नीचे प्रोडक्ट का नाम। तो ये रिएक्टेंट का नाम क्या है, इसका फॉर्मेट क्या होता है, एक्चुअली आर ओ एच का फॉर्मेट क्या होता है, आर ओ एच का फॉर्मेट होता है अल्केन ऑल। क्या फॉर्मेट होता है, ओ एल, अल्केन ऑल। अब अल्केन ऑल का मतलब क्या है, यहाँ पे कितना कार्बन है, एक ही कार्बन है, एक कार्बन वाला कौन सा अल्केन होता है, मीथेन। तो ये हो जाएगा मीथेन, मीथेन और एंडिंग में क्या आ जाएगा, ओ एल, क्योंकि Alcohol है, ओ एच है, तो इसके लिए आ जाएगा ओ एल, मिथेनॉल। मिथेनॉल से किसमें कन्वर्ट हुआ, अब यहाँ पे मैंने जगह नहीं छोड़ी, पहले ही वाटर लिख दिया, तुम लोग ऐसा मत करना। C H three C L के नीचे क्या लिखोगे, हेलो अल्केन। हेलो अल्केन मतलब क्लोरोमीथेन, इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा क्लोरोमीथेन, इसका नाम हो जाएगा chloromethane, clear, plus H two O, plus H two O, clear, इसका नाम हो जाएगा क्लोरोमीथेन प्लस एच टू ओ। तो यहाँ पे तुम लोग को रिएक्टेंट के नीचे रिएक्टेंट का नाम, प्रोडक्ट के नीचे प्रोडक्ट का नाम लिखना कंपलसरी है। अभी से आदत रखो तो ही एग्जाम में याद रहेगा, नहीं तो बोर्ड एग्जाम में भूल जाओगे नाम लिखना और प्रेजेंटेशन खराब हो जाता है उससे, ठीक है। तो समझ में आ गया क्या करना है, सिंपल, ओके। तो यहाँ तक तुमको कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, एकदम सिंपल सा रिएक्शन है, ओके। अब एक्चुअली होता क्या है ना, कोई भी रिएक्शन का तुमको पहले बेसिकली मैकेनिज्म पता होना चाहिए कि कौन से मैकेनिज्म पे काम करता है, कैसे इसका रिएक्शन कंटिन्यू किया जाता है। देखो तो पहले मैं क्या करता हूँ ना, तुम लोग को एक सिंपल सा यही इसका ही एग्जांपल लेके सी एच थ्री ओ एच का एग्जांपल लेके मैकेनिज्म एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो मैकेनिज्म समझ लेना कि मैकेनिज्म टेक्स्ट बुक में हर एक जगह पे नहीं दिया है, ओके। और मैकेनिज्म तुमको पता होना चाहिए फॉर योर करेक्ट आंसर। अब तुम लोग फंसोगे कहाँ हो मैं तुमको बाद में बताता हूँ, पहले मैकेनिज्म देख लो, ठीक है। इसका क्या देख लो मैकेनिज्म। जब तक तुम लोग मैकेनिज्म से भागोगे ना तब तक तुम लोग को केमिस्ट्री समझ में नहीं आएगा। बेसिकली ऑर्गेनिक केमिस्ट्री तो समझ में नहीं आएगा, रिएक्शन पार्ट नहीं समझेगा अगर तुम लोग रिएक्शन को मैकेनिज्म से नहीं पढ़ते हो तो। ओके, चलो अब स्टार्ट करते हैं इसका मैकेनिज्म। अब क्या है इसका मैकेनिज्म, देखो सी एच थ्री ओ एच से मैं एक्सप्लेन करता हूँ बेसिक एग्जाम्पल से। ये है तुम्हारा methanol C H three O H, okay, this is your methanol. यहाँ पे ऑक्सीजन के पास क्या होता है, ऑक्सीजन के पास होता है दो लोन पेयर, ठीक है। अब तुम लोग अटैक किसका करवा रहे हो, पहले एच सी एल का अटैक करवा रहे हो। किसका अटैक करवा रहे हो तुम लोग, एच सी एल का अटैक करवा रहे हो, बराबर। तो अगर एच सी एल का अटैक करवा रहे हो, अगर तुम लोग एच सी एल डाल रहे हो रिएक्शन में, तो एच सी एल में से एक्टिव कंपोनेंट कौन है, एच सी एल में से जो एक्टिव कंपोनेंट होता है वो है H प्लस। HCl का जो एक्टिव कंपोनेंट होता है वो होता है H प्लस, ठीक है। तो ये जो H प्लस है, ये H प्लस किसके पास जाने की कोशिश करेगा? ये डेफिनेटली इलेक्ट्रोफाइल है तो ये न्यूक्लियोफाइल के पास जाने की कोशिश करेगा। न्यूक्लियोफाइल कौन दिख रहा है तुमको? ऑक्सीजन के पास यहाँ पे एक लोन पेयर है, यहाँ पे और एक लोन पेयर है, ऑक्सीजन के पास टोटल दो लोन पेयर है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये ऑक्सीजन के पास जाने की कोशिश करेगा और डेफिनेटली ऑक्सीजन के पास ही जाएगा, इसके पास और कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो ये क्या करेगा, इसके ऊपर अटैक मार देगा, इसके ऊपर क्या करेगा, अटैक मारेगा। इसके ऊपर अटैक मारेगा तो ये किसमें कन्वर्ट होगा चेक करना है, ये कन्वर्ट हो जाएगा कुछ ऐसा C H three O H H and O पे आ जाएगा, एक लोन पेयर बच गया, एक लोन पेयर भले यूटिलाइज हुआ बॉन्ड बनाने के लिए, लेकिन एक लोन पेयर तो बच गया, एक लोन पेयर बचा और इसके ऊपर आएगा प्लस चार्ज। क्या आएगा, इसके ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव प्लस चार्ज, ठीक है। अब तुमको यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो H2O है ये काफ़ी अच्छा लिविंग ग्रुप है। ये जो H2O है, ये H2O क्या है, काफ़ी अच्छा लिविंग ग्रुप है, ठीक है। अच्छा लिविंग ग्रुप है तो यहाँ पे होगा क्या, सेकेंड स्टेप में ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन लेने की कोशिश करेगा क्योंकि H2 एक अच्छा लिविंग ग्रुप है। तो यहाँ पे होगा क्या, जब H2 यहाँ से निकलेगा अपने इलेक्ट्रॉन्स लेके, तो यहाँ पे बचा कौन चेक करो, यहाँ पे बचा CH3 और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन किसने डोनेट किए, कार्बन ने इलेक्ट्रॉन डोनेट किया, तो कार्बन पे क्या आ गया, कार्बन पे आ गया प्लस, मतलब इसका इंटरमीडिएट कौन बना, इसका इंटरमीडिएट बना है कार्बोकटायन। इसका इंटरमीडिएट कौन बना, कार्बोकटायन। मतलब ये कार्बोकटायन जितना ज़्यादा स्टेबल रहेगा, ये कार्बोकटायन जितना ज़्यादा स्टेबल रहेगा उतना जल्दी वाटर बाहर निकलेगा, उतना जल्दी क्या होगा, वाटर बाहर निकलेगा। तो अब मुझे बताओ कार्बोकटायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या होता है? अगर याद होगा तुमको इलेवेंथ का बेसिक, तो कार्बोकटायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर होता है three degree carbocation is more stable than two degree carbocation is more stable than one degree carbocation, ठीक है। ये इसका होता है कार्बोकटायन का स्टेबिलिटी का ऑर्डर। वन डिग्री है इसलिए सबसे कम स्टेबल है, सबसे कम स्टेबल इसलिए है H2 को बड़े आसानी से निकलने नहीं देगा। इसके लिए क्या होता है कि तुरंत का तुरंत तुम्हारा जो सॉल्यूशन है वो टर्बिड में कन्वर्ट नहीं होता, कन्वर्ट होता ही नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे बहुत रिएक्शन स्लो होता है क्योंकि ये जो बनता है ये बहुत अनस्टेबल होता है as compare to three degree and two degree, clear. फिर इसके बाद में क्या होता है, ये जो सी एच थ्री प्लस है, ये सी एच थ्री प्लस जैसे ही बना, इस पर अटैक कौन कर देगा, अब एच सी एल लिया था तो एच प्लस तो यूटिलाइज हो गया, तो कौन बचा, सी एल माइनस। तो यहाँ पे आता है नेक्स्ट स्टेप में न्यूक्लियोफाइल, सी एल माइनस क्या कर देता है, पॉजिटिव पे अटैक कर देता है और क्या बना देता है, सी एच थ्री सी एल। तो आप समझ में आया कि एक्चुअली अल्काइल हैलाइड बना कैसे, क्लियर हुआ, मैकेनिज्म एकदम सिंपल था। तो देखो अगर मैं तुम लोग को मिथेनॉल का दूँ या कोई भी एग्जांपल दूँ, तुम लोग इसको सॉल्व कर सकते हो। देखो फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अगर मैं तुम लोग को इस बार देता हूँ, सपोज कर लो C H three propane two ol का देता हूँ, ठीक है, C H three C H C H three यहाँ पे देता हूँ तुम लोग को ओ एच, और इसका रिएक्शन करने बोलता हूँ एच सी एल के साथ। तो सबसे पहला क्या होगा, एच प्लस अटैक करेगा। एच प्लस कहाँ अटैक करेगा, ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर है, कोई भी एक लोन पेयर पे अटैक करेगा। तो अगर कोई भी एक लोन पेयर पे अटैक करता है तो उसका स्ट्रक्चर कैसा बनेगा चेक करो, ऐसा बनेगा C H three C H C H three, यहाँ पे क्या आ जाएगा ओ एच एच और ऑक्सीजन पे आ जाएगा प्लस चार्ज, बराबर, और एक लोन पेयर तो है ही इसके पास, उसको कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये जो बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स है ये ऑक्सीजन अपने तरफ खींचेगा क्योंकि H two O is a good leaving group, और जैसे ही यहाँ पे एच टू ओ रिमूव होगा तो प्रोडक्ट क्या बनेगा चेक करना, प्रोडक्ट बनेगा कुछ यहाँ पे ऐसा, चेक करो प्रोडक्ट क्या बनेगा, C H three C H C H three. Electron किसने डोनेट किया है यहाँ पे, कार्बन ने डोनेट किया, तो कार्बन पे क्या आ जाएगा प्लस चार्ज, कार्बोकैटायन, और रिमूव कौन हो गया, एच टू ओ रिमूव हो गया, ठीक है। H two is a good leaving group, clear. अभी जैसे यहाँ पे कार्बोकैटायन बना, ये सेकंड डिग्री कार्बोकैटायन बना तो वन डिग्री से तो काफ़ी स्टेबल है, जीरो डिग्री से तो काफ़ी स्टेबल है, ठीक है। जो अपन ने ये वाला एग्जांपल देखा था सी एच थ्री प्लस, ये कौन सा डिग्री का कार्बोकैटायन था, this is a zero degree carbocation, क्योंकि ये कार्बन एक भी कार्बन को नहीं अटैच है, दिस इज अ जीरो डिग्री, तो इससे तो काफ़ी स्टेबल है टू डिग्री वाला कार्बोकैटायन, ठीक है। तो टू डिग्री वाला कार्बोकैटायन स्टेबल है as compare to zero degree and one degree. तो यहाँ पे होगा क्या, जैसे ये टू डिग्री बनेगा, अब चेक करो ये जो टू डिग्री कार्बोकैटायन बना है इसमें और कोई स्टेबिलिटी अचीव हो सकती है क्या, इसमें और कोई स्टेबिलिटी अचीव हो सकती है, नहीं हो सकती, ये ऑलरेडी स्टेबल फॉर्म में है। तो स्टेबल फॉर्म में है मतलब इसका कोई रीअरेंजमेंट नहीं होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होगा, डायरेक्टली अभी जो न्यूक्लियोफाइल है सी एल माइनस ये इस पर अटैक कर देगा और क्या बना देगा, ये बना देगा C H three C H C H three, यहाँ पे आ जाएगा सी एल। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा टू क्लोरोप्रोपेन, और इसका नाम क्या था, प्रोपेन टू ऑल। तो हर एक रिएक्शन को मैकेनिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो, मैकेनिज्म पॉइंट ऑफ व्यू पढ़ोगे एक बार तुम्हारा मैकेनिज्म से डर निकल गया तो तुम लोग कोई भी मैकेनिज्म आसानी से सॉल्व कर सकते हो, तुमको रिएक्शन रट्टा मारने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। क्लियर हो गया। तो जैसे मैंने तुम लोग को एच सी एल के साथ बताया सेम मैकेनिज्म, एकदम सेम मैकेनिज्म, जब सी एल माइनस की जगह पे क्या आ जाएगा, बी आर माइनस आएगा, और अगर तुम लोग एच आई ले रहे हो तो क्या आ जाएगा, आई माइनस आएगा, ठीक है। तो मैं तुम लोग को नेक्स्ट लेक्चर में एच बी आर और एच आई का पूरा मैकेनिज्म नहीं बताऊंगा, सिर्फ बता दूंगा कि उसको एग्जाम में लिखना कैसे, बट उसका मैकेनिज्म यही प्रिंसिपल पे वर्क करेगा। C L L, C L minus की जगह पे तुमको क्या लेना पड़ेगा, B R minus and I minus. Clear है, ओके। तो मैं तुमको एक अलग से एग्जांपल ले लेता हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रीअरेंजमेंट वाला, वो तुमको पता होना चाहिए, वो एग्जांपल तुमको पता होना चाहिए, ठीक है। देखो अगर कोई एग्जांपल ऐसा है तुम्हारे पास C H three C H, यहाँ पे दे दिया है सी एच थ्री, यहाँ पे दे दिया है C H two O H, अगर ऐसा एग्जाम्पल है तुम्हारे पास और इसका रिएक्शन करवाया जाता है एच सी एल के साथ या एच बी आर के साथ या एच आई के साथ, तो होगा क्या, जैसे ही तुम लोग पहले एच प्लस का अटैक करवाओगे तो यहाँ पे बनेगा क्या प्रोडक्ट, चेक करना, C H three C H C H three, okay, यहाँ पे बन जाएगा सी एच टू, यहाँ पे बन जाएगा ओ, एक एच ऑलरेडी था, एक एच आ गया, ऑक्सीजन पे एक लोन पे एक प्लस चार्ज। अब तुम लोग क्या करोगे, तुम लोग करोगे इसका इलेक्ट्रॉन छीनोगे, बराबर, क्योंकि ये गुड लिविंग ग्रुप है, निकलने की कोशिश करेगा, और ये निकलेगा तो कार्बन पे क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज आएगा, कार्बन पे प्लस चार्ज आएगा तो स्ट्रक्चर कैसा बनेगा जरा चेक करना, ये स्ट्रक्चर ऐसा बनेगा C H three C H C H three, यहाँ पे आ जाएगा सी एच टू पे plus charge, carbocation plus water बाहर निकला, ठीक है। लेकिन तुम लोग क्या करते हो, ये प्लस के ऊपर फटाक से अटैक करवा देते हो माइनस का। हमेशा ऐसा नहीं होता। ये जो कार्बोकैटायन बना है चेक करो ये स्टेबल है क्या, क्या इससे ज़्यादा स्टेबल हो सकता है, तो चेक करोगे तो यहाँ पे तुमको मिलेगा this is one degree, one degree carbocation, ठीक है। लेकिन ये वाले कार्बन पे नजर डालो, ये वाला कार्बन क्या है, this is a three degree carbon. तो अगर यहाँ पे तुम लोग प्लस चार्ज लेके आते हो तो वो चीज़ ज़्यादा स्टेबल बन जाएगी, क्लियर। तो यहाँ पे होता क्या है, अब देखो, अब मैं ये वाले पार्ट को, ये वाले पार्ट को थोड़ा सा वापस लिख के एक्सप्लेन करता हूँ। देखो यही पार्ट को मैं यहाँ पे ऐसा लिख सकता हूँ क्या, C H three C H three C C H three, ये जो एच है इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ एंड ये है C H two plus, clear. यही चीज़ को मैंने यहाँ पे वापस से लिखा, ओके। अब देखो यहाँ पे होगा क्या, यहाँ पे होगा कुछ ऐसा कि ये जो कार्बोकैटायन है, ये जो प्लस चार्ज है, यहाँ पे जो कार्बोकैटायन है, यहाँ पे होगा क्या, हाइड्राइड शिफ्ट होगा। कौन सा शिफ्ट होगा, इसको बोलेंगे हाइड्राइड, हाइड्राइड शिफ्ट। क्या बोलेंगे इसको, हाइड्राइड शिफ्ट। यहाँ पे क्या होगा, ये जो कार्बन और हाइड्रोजन के बीच का ये जो बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स है, पूरा बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, पूरा बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा C H three C C H three. यहाँ पे सी एच टू था लेकिन एच माइनस के फॉर्म में आ रहा है, तो माइनस और प्लस न्यूट्रलाइज हो जाएगा और एक एच मिल जाएगा, तो ये बन जाएगा सी एच थ्री और ये कार्बन पे आ जाएगा प्लस चार्ज। अब ये कार्बोकैटायन स्टेबल है, इससे ज़्यादा स्टेबिलिटी इस स्ट्रक्चर में नहीं आ सकती कुछ भी रीअरेंजमेंट करके। तो अब फाइनल स्टेप में क्या हो जाएगा, इस पर अटैक कर देगा तुम्हारा न्यूक्लियोफाइल सी एल माइनस, तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा C H three C C H three C H three and यहाँ पे आ जाएगा सी एल। क्लियर है। तो हमेशा जहाँ पे ओ एच अटैच हो, जैसे यहाँ पे ओ एच अटैच था तो तुरंत वहाँ ओ एच को हटा के सी एल मत लगा देना, हर एक केस में वर्क नहीं करता है। तुमको क्या चेक करना पड़ता है, जो तुम्हारा इंटरमीडिएट बना कार्बोकैटायन उसका स्टेबिलिटी चेक करना पड़ता है। अगर वो स्टेबल नहीं है और रीअरेंजमेंट करके स्टेबिलिटी में जा रहा है तो रीअरेंज करना ही पड़ता है। क्लियर है, ये चीज़ एकदम क्लियर हो गई। ये सेम केस वर्क करेगा एच आई के साथ भी और एच बी आर के साथ भी, बस इसमें चेंज क्या होगा मैं तुम लोग को नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो अगर तुमको कंटेंट अच्छा लगा हो तो please like, comment, share and subscribe, okay. और कुछ भी डाउट हो तो डेफिनेटली कमेंट करो, I will reply to it. और हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, तुमको एक लिंक मिलेगा ये वीडियो से रिलेटेड है, उसमें पाँच से छः क्वेश्चंस रहेंगे, उसको सॉल्व करो एंड आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, मैं बता दूंगा कौन सा करेक्ट है कौन सा रॉन्ग है। तो तुम लोग को समझ में आएगा कि ये लेक्चर से तुम लोग को कितना बेनिफिट हुआ, तुमको कितना नॉलेज गेन हुआ है। Okay, so thank you.